मालूम होता है मेडम हम लोग अपना अधिकार मंगने है इसलिए हम लोग जब अधिकार मंगने हैं बाहने हैं.. को जोग gotta.. क्या मालूम होता है मेडम.. आप फिलस ने खिवे को शने हरे बैड़ कि लोग समस्द में आगा कि क्या बिचता है.. हम लोग लोग केरियार करसे रहा तो जाने को तयार नहीं थे तो हम लोगों नी टो पूसे के लिए अल्शा निकल ले यहां र्फिकेशन के यहां पाऊगा। यहां पे जितने लोखे दो बसे में लोगों नें के बेजा है। झाट सोज्चाहं पे लगए वहां राउड नहीं है। तो चैनी जगाए मुराबादी मेदान वहाँ पर करें, क्रिपया यहाँ पर रोड पर आके ट्राफिक की समस्या उत पर नहीं करें, स्कूल बसेश फसीवी हैं, एंबुलिसेश फसेवे हैं, आप लोग अपना समयधानिक तरीके से जिनको भी आंदोलन करना है, वो और हमारी लिएाय नहीं भी होती है, तो इस अंदोलवाद हमजोर नहीं पर नाचाहिए, यह तरह से बदलना चाहिए, कि पर उतने टेकने पर मजबूर कर देखा, आघरी में यहीं कहेंगे दोस्त, अब चित्केंगे, हम दर्केंगे, हम तूटेंगे, हम भीखरेंगे, हम इसनी में मिल जाएगे एपना हता अधिकार से समझ्झोता नहीं करें कि दल्रां पर जंता ना कभी गंदारी तो यह जो हमन सुरन की सरकार है तरह अंदा हो चुका है इसे उनुल फूल नीती बना रहा है इसे पिस्टिकाई ने जगा है अब हमारे आखों में पट्टी बांदने का समय नहीं दोस्ते और इसके पहले भी हम कहे थे कौन कौर्रोव कौन पांड कोई राजा बने या रंग परजा का तो रोना है हमारा रोना है दोस्तों और आगे यहीं कहेंगे कि क्या फर्क पड़ता इस देश में राजा कौरव हो या पांडव जन्ता को बचारी दुर्पती है अगर कौरव राजा हुए तो छीर रण के काम आएगी अगर पांडव राजा हुए तो इस वे में हाल देगी बस वही हाल है जो रगुवर दास ने जो काम किया था वही हैमन सुरेंड कर रहा है जिस तरह से रगुवर दास ने महिलाओं पर लाठी चार्च किया था आज हैमन सुरेंड ने भी अपना रूल दिखा दिया और महिलाओं पर लाठी चार्च किया गया अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले